तो आज लेकर के आया हूं मैं दोस्तों start verb. इस वीडियो में जानेंगे start verb का हिंदी मीनिंग, start verb का पांचों फॉर्म। जैसे दुनिया का जितना भी वर्ब होता है दोस्तों उसका पांचों फॉर्म होता है, उसी तरीके से start verb का भी पांच फॉर्म होते हैं। और जानेंगे start verb से कौन कौन सा वर्ड मीनिंग मिलकर के बना है और किस तरीके से start verb का प्रयोग सेंटेंस में किया जाता है। तो चलिए Start करते हैं इस start verb को। टू Start, तो बतला दूं दोस्तों कि मेन वर्ब के फॉर्म के आगे टू लगाया जाता है, इसीलिए हम यहाँ पे start verb के आगे टू लगाए हैं। तो Start का हिंदी मीनिंग होता है शुरू करना, आरंभ करना, चालू करना, जारी करना। यानी आप किसी चीज की शुरुआत करते हैं दोस्तों तो आप बोलेंगे Start. यही हिंदी मीनिंग होता है। आप किसी काम की शुरुआत करें या प्रारंभ करें या चालू करें तो आप बोलेंगे Start. और आगे बढ़ते हैं दोस्तों, जानते हैं start verb का पांच फॉर्म। तो यहाँ पे लिखे हैं दोस्तों start verb का पांच फॉर्म। वी वन होता है Start, वी टू होता है started, वी थ्री होता है started, वी फोर होता है स्टार्टिंग, वी फाइव होता है स्टार्ट्स। तो ये पांचों फॉर्म है start, started, started, starting, starts. बतला दूं दोस्तों जानकारी के लिए कि वी वन और वी फाइव का यूज प्रेजेंट इनडिफिनिट टेंस में किया जाता है, वी टू का यूज पास्ट इनडिफिनिट टेंस में किया जाता है, वी थ्री का यूज पास्ट पार्टिसिपल के रूप में किया जाता है, परफेक्ट टेंस में किया जाता है और पूरे पैसिव वॉइस में वी थ्री का यूज किया जाता है। वी फोर का यूज कंटिन्यूअस टेंस में किया जाता है, प्रेजेंट पार्टिसिपल के रूप में किया जाता है और जीरंड के रूप में भी वी फोर का यूज किया जाता है। तो इसीलिए वर्ब के पांचों फॉर्मों को जानना बेहद कंपलसरी हो जाता है, चाहे आप स्पोकन करें, चाहे आप राइटिंग करें, चाहे आप किसी भी प्रिपरेशन के लिए इंग्लिश सीखना चाहें दोस्तों, तो हर एक वर्ब का कम से कम पांचों फॉर्म तो आपको आना ही चाहिए। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों और जानते हैं कि start verb से कौन-कौन सा वर्ड मीनिंग मिल करके बना है।
तो ये वर्ड मीनिंग है दोस्तों Start, स्टार्ट्स। ये है सिंगुलर नाउन और ये है प्लूरल नाउन। जैसे एक पेन को पेन बोला जाता है और एक से अधिक पेन को पेन्स, उसी तरीके से एक आरंभ को Start बोलेंगे और एक से अधिक आरंभ को आप स्टार्ट्स बोलेंगे। तो Start और स्टार्ट्स का प्रयोग जब नाउन के रूप में किया जाए तो इसका हिंदी मीनिंग होता है प्रारंभ, आरंभ, शुभारंभ या स्थापना। किसी चीज की स्थापना को भी दोस्तों Start बोला जाता है। तो एक प्रारंभ हो या आरंभ हो या शुभारंभ हो या स्थापना हो, तो एक के लिए आप Start और एक से अधिक प्रारंभ हो या आरंभ हो या शुभारंभ हो या एक से अधिक स्थापना हो तो आप बोलेंगे स्टार्ट्स। अगला वर्ड मीनिंग है दोस्तों जो कि Start से ही बना है, Starter, स्टार्टर्स। तो Starter सिंगुलर नाउन है और स्टार्टर्स प्लूरल नाउन है, यानी वह व्यक्ति दोस्तों जो शुरू करने की क्रिया को करता है उसको इंग्लिश में बोला जाता है Starter. यानी जो शुरुआत करता है, जो किसी काम को चालू करता है उसको बोला जाता है Starter. तो Starter और स्टार्टर्स का हिंदी मीनिंग होता है प्रवर्तक, प्रारंभक या हिस्सेदार। तो एक प्रारंभक हो या एक हिस्सेदार हो या एक शुरू करने वाला हो तो उसको आप इंग्लिश में बोलेंगे Starter और एक से अधिक संख्या के लिए आप बोलेंगे स्टार्टर्स। तो अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों और सिखाते हैं कि किस तरीके से आप इन वर्डों का यूज सेंटेंस में करेंगे। तो आपको अगर बोलना हो कृपया शुरू से शुरू करें तो आप बोलेंगे please start over from the beginning. अगर आपको बोलना हो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं तो आप इंग्लिश में बोलेंगे let's Start, या फिर आप बोल सकते हैं let's get started. तो इन दोनों सेंटेंसों में अंतर है दोस्तों। जैसे आप क्या शुरू करने वाले हैं, अगर आपके सामने वाले व्यक्ति को पता हो तो ये वाला सेंटेंस का यूज करेंगे let's get started. जैसे वीडियो की शुरुआत में मैंने पहले ही आपको बोल दिया था कि इस वीडियो में जानेंगे Start verb का हिंदी मीनिंग, Start verb का पांचों फॉर्म और Start verb से जो वर्ड मीनिंग मिलकर के बना है वो, तो हम बोले होते वहां पे दोस्तों let's get started. तो यही इस वाले और इस वाले सेंटेंस में अंतर है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगर आपको बतलाना हो वह शुरू करती है तो आप इंग्लिश में बोलेंगे सी स्टार्ट्स। अगर आपको कहना हो आप शुरू करते हैं तो आप बोलेंगे you start.
अगर आपको बोलना हो दोस्तों, वह फुटबॉल खेलने लगता है या वह फुटबॉल खेलना शुरू कर देता है, इन दोनों को इंग्लिश में बोलना हो तो आप बोलेंगे he starts playing football. He starts, वह शुरू कर देता है, प्लेइंग यानी खेलना, फुटबॉल यानी फुटबॉल। इसी तरीके से आपको बोलना हो वह खाना खाना शुरू कर देता है तो आप बोलेंगे ही स्टार्ट्स ईटिंग फूड। वह नाचना शुरू कर देता है, ही स्टार्ट्स डांसिंग। वह रोना शुरू कर देता है, ही स्टार्ट्स क्राइंग। वह दौड़ना शुरू कर देता है, ही स्टार्ट्स रनिंग। तो यहाँ पे जो एक्शन करना शुरू कर देता है वहाँ यहाँ पे आप लिखेंगे उसका भी फोर। जैसे वह मुस्कुराना शुरू कर देता है तो आप बोलेंगे इंग्लिश में ही स्टार्ट्स स्माइलिंग। आगे बढ़ते हैं दोस्तों और देखते हैं कुछ सेंटेंस। अगला सेंटेंस है दोस्तों, अगर आपको बोलना हो वह रोने लगती है तो आप इंग्लिश में बोलेंगे शी स्टार्ट्स क्राइंग। वह मुस्कुराने लगती है तो आप बोलेंगे शी स्टार्ट्स स्माइलिंग। तो जो भी वह क्रिया करने लगती है दोस्तों यहाँ पे आप लिखेंगे भी फोर। जैसे वह पढ़ाने लगती है शी स्टार्ट्स टीचिंग। वह पढ़ने लगती है शी स्टार्ट्स रीडिंग। वह दौड़ने लगती है शी स्टार्ट्स रनिंग। वह बोलने लगती है शी स्टार्ट्स स्पीकिंग। इस तरीके से आप बहुत सारा सेंटेंस बना सकते हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगर आपको बोलना हो वह पढ़ाने लगा तो आप इंग्लिश में बोलेंगे ही स्टार्टेड टीचिंग। यह पास्ट इंडेफिनिट का टेंस है और ये भी टू है दोस्तों। अगला वाक्य है क्या आप एक परावर्तक हैं, यानी अगर हमको पूछना हो कि क्या आप एक शुरू करने वाले हैं तो हम बोलेंगे इंग्लिश में आर यू अ Starter. क्या आप एक Starter हैं, क्या आप एक प्रारंभक हैं। अगर आपको बोलना हो दोस्तों, अगर आपको किसी को ऑर्डर देना हो कि आप इस काम को करो, इस काम को शुरू करो, तो इस तरीके से ऑर्डर दे सकते हैं। जैसे मुझको बोलना हो नाचना शुरू करो, मुझे किसी को ऑर्डर देना हो कि नाचना शुरू करो तो मैं बोलूँगा Start डांसिंग। इसी तरीके से ऑर्डर देना हो कि खाना खाना शुरू करो तो बोलूँगा Start ईटिंग, दौड़ना शुरू करो। Start रनिंग, खेलना शुरू करो। Start प्लेइंग। तो जिस जिस भी क्रिया को आपको ऑर्डर देना हो दोस्तों, यहाँ पे भी फोर लिखेंगे। यहाँ रहेगा Start और यहाँ पे ऑर्डर देने वाली क्रिया का भी फोर। जैसे हंसना शुरू करो, Start स्माइलिंग। ताली बजाना शुरू करो, Start क्लैपिंग। इस तरीके से आप बहुत सारा सेंटेंस बना सकते हैं। अगला वाक्य है दोस्तों, अगर आपको बोलना हो मेरा प्रारंभ धीमा था, तो मैं इंग्लिश में बोलूँगा माई स्टार्टिंग यानी मेरा शुरुआत, वाज यानी था, स्लो यानी धीमा। माई स्टार्टिंग वॉज स्लो, मेरा शुरुआत धीमा था। अगर इस वीडियो से आप लोगों को कुछ भी सीखने को मिला है दोस्तों, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए कि नेक्स्ट वीडियो किस वर्ब पे लेकर के आए, और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वीडियो का पीडीएफ मिलेगा, डाउनलोड करिए और अधिक से अधिक प्रयास करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को तहे दिल से नमस्कार और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको लगता है कि यह वीडियो किसी की इंग्लिश सीखने में हेल्प कर सकता है तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करिए।